नमस्कार दोस्तों, NAYAN CLASSES में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में आज हम लोग बात करेंगे झारखंड पॉलिटेक्निक फर्स्ट सेमेस्टर का रजिस्ट्रेशन के बारे में। तो इसमें क्या-क्या भरना है, बहुत सारे स्टूडेंट के मन में डाउट आ रहा है। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते, पूरा मैं बताऊंगा कि किस तरह से आपको रजिस्ट्रेशन करनी है। तो सबसे पहला आपको यहाँ पर अपना नाम हिंदी में लिखना है। ये पहला लाइन जो है इसमें अपना नाम हिंदी में लिखना है, ठीक है। इसको गलत से नहीं भरिएगा, ये नहीं कि शुरू में आप इंग्लिश में लिख देना। तो शुरू में क्या लिखना है, हिंदी में नाम, उसके बाद दूसरा में इंग्लिश में नाम लिखना है। एक बॉक्स में एक ही अक्षर भरना है। मैं आपको अपना पिताजी का नाम ये वाला लाइन में हिंदी में लिखना है और उसके बाद यहाँ पर इंग्लिश में लिखना। श्री, श्रीमान, ये सब कुछ लगाना नहीं है। अपना नाम में भी कुछ नहीं लगाना है, ना माता जी का नाम, मतलब श्री, श्रीमान, श्रीमती, ये सब आपको यूज नहीं करना है। तो यहाँ अपना माता जी का नाम हिंदी में लिखना है और उसके नीचे माता जी का नाम इंग्लिश में लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है। डेट ऑफ बर्थ किस प्रकार से डालना है, तो पहले आपको तारीख डालना है, उसके बाद मंथ, उसके बाद ईयर। जैसे यदि आपका मा आपका डेट ऑफ बर्थ जो है आ, आ, सपोज करते हैं पाँच जनवरी दो हज़ार है, तो ऐसे लिखना, पाँच जनवरी को लिख देना जीरो वन और दो हज़ार, इस तरह से आपको भरना है। क्लियर है? तो पहले डेट, उसके बाद मंथ, उसके बाद ईयर। उसके बाद आपको मेल फीमेल जो भी है आपको क्लिक कर लेना है। अगर बॉयज़ हैं तो पुरुष और गर्ल्स हैं तो महिला। उसके बाद आपको आरक्षण कोटि, यदि आप जनरल हैं तो सामान्य में क्लिक कर दो, बी सी वन है तो बी सी वन में, बी सी टू है तो बी सी टू में, एस टी है तो अनुसूचित जाति में, सॉरी ये एस सी है तो अनुसूचित जाति एस सी, और अनुसूचित जनजाति है तो एस टी, यहाँ पर आप क्लिक कर दो। उसके बाद आपको वर्तमान पता लिखना है, तो यहाँ आप अपना जहाँ पर अभी आप रह रहे हो, जैसे यदि आप जीपी धनबाद में पढ़ते हो तो यहाँ पर आप धनबाद का एड्रेस डाल दो। यदि जीपी रांची पढ़ते हो तो रांची के पास का एड्रेस डाल दो, जो भी एड्रेस है। और उसके बाद यहाँ आपको अस्थाई पता, मतलब जो आपका परमानेंट एड्रेस है वहाँ का आप डाल दो। यदि आप सपोज करो धनबाद के ही हो और धनबाद पॉलिटेक्निक में ही एडमिशन हुआ है तो आप वर्तमान और अस्थाई दोनों सेम रख सकते हो, क्योंकि आप घर से आना जाना कर रहे होगे। जिस कॉलेज में एडमिशन हुआ उसका नाम लिख दो, तो उसका नाम आप जो भी कॉलेज है आपका, गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक धनबाद, निरसा, भागा, रांची, आदित्यपुर, जो भी कॉलेज है यहाँ कॉलेज का नाम डाल दो।
शाखा का नाम यहाँ ब्रांच का नाम आप डाल दो, Mechanical, electrical, civil, electronics, mining, जो भी ब्रांच है। क्लियर है? तो इसमें जो है वन से लेकर नाइन पॉइंट तक था, मैं पूरा बता दिया। उसके बाद चलो आओ उसके दूसरे साइड क्या क्या भरना है। तो नामांकन का माध्यम, एडमिशन आप कैसे किए हो, आप काउंसलिंग के थ्रू किए हो, झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद रांची के द्वारा, मतलब जो ऑनलाइन काउंसलिंग है उसके द्वारा, या ओपन काउंसलिंग के द्वारा, या मैनेजमेंट कोटा। तो मैनेजमेंट कोटा जो पीपीपी मोड है उसमें कुछ कुछ मैनेजमेंट कोटा का सीट होता भी है। तो आप जिस कोटा से सीट लिए हो, यदि आप फर्स्ट काउंसलिंग, सेकेंड काउंसलिंग में अगर सीट अलॉटमेंट आपका हुआ है तो आप काउंसलिंग में क्लिक कर दो, और यदि आप डायरेक्ट एडमिशन लिए हो ओपन काउंसलिंग के थ्रू तो खुला साक्षात्कार लिख दो। और मैनेजमेंट कोटा से यदि सीट है, कॉलेज से बात कर लो कि सर मेरा कौन सा सीट है, यदि काउंसलिंग से है तो, तो आप आराम से इसको मार दो, अदरवाइज आप बात कर लो कि आपका ओपन काउंसलिंग से हुआ कि मैनेजमेंट कोटा से हुआ है। काउंसलिंग से हुआ है आपका एडमिशन, तो आप क्या करो, यहाँ पर अपना रोल नंबर डालो। कौन सा रोल नंबर, जो पॉलिटेक्निक का एग्जाम दिए हो 26 मई को, तो वो एडमिट कार्ड में जो रोल नंबर है वो रोल नंबर या रिजल्ट का रोल नंबर, मतलब पॉलिटेक्निक का रोल नंबर आपको यहाँ पर डालनी है यदि काउंसलिंग से एडमिशन हुआ तो। तो अगर आप एग्जाम दिए हो तो तय बात है आपको सीएमएल रैंक भी होगा, तो यहाँ पर सीएमएल रैंक डालना है सेकंड नंबर में, सीएमएल रैंक। तीसरा नंबर में यदि कैटेगरी रैंक है तो कैटेगरी रैंक डालो। देख लो फिर से, पहला में आपको डालना पॉलिटेक्निक का रोल नंबर, दूसरा में डालना सीएमएल रैंक, तीसरा में डालना कैटेगरी रैंक यदि है तो, यदि जनरल है तो कैटेगरी रैंक आपको नहीं डालना है। और चौथा डालना यदि आप एमसीक्यू कोटा, पीएच कोटा इस तरह के कुछ हो तो चौथा में भी आपको रैंक को डालना है। उसके बाद यदि आपको ओपन काउंसलिंग या मैनेजमेंट कोटा से एडमिशन हुआ है तो आप क्या करो, किस वर्ष आप मैट्रिक पास किए हो उसका ईयर लिख दो। जैसे यदि आप 2018 में पास किए हो तो यहाँ 2018 लिख दो, 19 में पास किए हो तो 2019 लिख दो। क्लियर है? उसके बाद आप कितना परसेंटेज से पास किए हो वो यहाँ लिख दो, जो भी परसेंट है, चालीस परसेंट, पचास परसेंट, बावन परसेंट, सिक्सटी परसेंट, जो भी परसेंट है वो आप सेकंड नंबर में डाल दो, मैट्रिक का ही। उसके बाद ये जो पॉइंट है सीट की प्रकृति, तो ए पॉइंट हो गया, बी पॉइंट हो गया। अब यहाँ पर आपको क्या भरना है कि आपका सीट कैसा है। टी एफ डब्ल्यू है तो टी एफ डब्ल्यू पे क्लिक कर देना है। अगर पी एच कोटा दिव्यांग तो दिव्यांग कोटा में डाल दो। फ्री कोटा है तो देखो पीपीपी मोड में तीन दो कोटा होता था, एक फ्री कोटा था, एक पेमेंट सीट था। तो अगर फ्री है तो फ्री लिख दो, पेमेंट है तो पेमेंट लिख दो, मैनेजमेंट कोटा तो मैनेजमेंट कोटा लिख दो।
आदिम जनजाति का एक कोटा रहता है वो है तो वो लिख दो, मुस्लिम कोटा तो मुस्लिम कोटा लिख दो, सर्विसमैन कोटा मतलब अगर आप आर्मी वगैरह के हो सर्विसमैन कोटा के थ्रू हुआ तो वो लिख दो। और अगर बोलते हो कि नहीं सर मुझे कोई कोटा वगैरह नहीं, मैं जीपी धनबाद में एडमिशन हुआ है हमको, मैं जनरल हूँ, ओबीसी हूँ या कुछ भी हूँ, मेरा टीएफडब्ल्यू वगैरह नहीं है, तो मेरा कौन मारना है, तो आपको नियमित सीट मारना है। क्या मारना है? नियमित सीट, रेगुलर। क्लियर है? तो जो भी है जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, अगर ये सब ईडब्ल्यूएस, यदि ये सब कोटा से आपको सीट अलॉट हुआ है तो आप आराम से क्या मार दो, नियमित सीट। और यदि आप पीपीपी मोड में हो तो देख लो आपका फ्री सीट है या पेमेंट सीट है। टीएफडब्ल्यू अगर है तो टीएफडब्ल्यू ही मारना है आपको। क्लियर है? फिर से समझो, मैं एक एग्जांपल से बता रहा हूँ। सपोज करो मैं जीपी धनबाद में मेरा एडमिशन हुआ है मैकेनिकल में और मैं एससी कैटेगरी का हूँ, तो मैं क्या मारूंगा? तो जीपी धनबाद में दो सीट है, एक टीएफडब्ल्यू है और एक रेगुलर उसको बोलोगे, तो मेरा जो एससी कोटा यानी रेगुलर से हुआ है, तो हम क्या मारेंगे यहाँ, नियमित सीट। क्लियर है? चलिए मेन ये इसमें बहुत सारे बच्चे को डाउट आ रहा था, उसको मैं क्लियर कर दिया। <coughs> उसके बाद जो है यहाँ एडमिशन का डेट डालना है आपको, जिस तारीख को भी आपको जीपी या जो भी कॉलेज उसमें एडमिशन हुआ है उसका आप डेट डाल दो, और क्लास रोल नंबर यहाँ पर डाल दो। तो आप क्लास कर रहे होगे कॉलेज में तो आपको रोल नंबर मिला होगा, वो रोल नंबर आपको डाल देना है। उसके बाद दस नंबर में आपको आधार संख्या डाल देना है, आधार नंबर आपका। और आधार संख्या जो है ये ऑप्शनल है, लेकिन आप लोग सबके पास होगा ही। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर यहाँ डालना है अपना, ईमेल आईडी डालना है। उसके बाद तेरह नंबर जो सबसे ज़्यादा बच्चा लोग को डाउट आ रहा है, बैंक का नाम लिखना है यहाँ, बैंक का आईएफएस कोड डालना है, ट्रांजैक्शन नंबर डालना है, चालान की डेट डालना है और पैसा वगैरह डालना। तो इसमें दिक्कत आ रहा बहुत सारा स्टूडेंट को, तो इसको मैं क्लियर करता हूँ। सबसे पहले बैंक का नाम, तो बैंक का नाम क्या है, यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया है, यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया है, वो हो गया यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया। दूसरा बैंक का आईएफएससी कोड, तो बहुत सारे बच्चे अभी तक सबसे ज़्यादा अगर सवाल आ रहा है तो बैंक का आईएफएस कोड के बारे में आ रहा है, तो आप इसको खाली भी छोड़ सकते हो और नहीं तो यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का जिस शाखा से आप चालान बनवा रहे हो उस ब्रांच का आईएफएससी कोड आपको डालना है। तो जिस बैंक में आप जा रहे हो चालान कराने उस बैंक में उसका आईएफएससी कोड लिखा हुआ होगा एक, और नहीं तो आप गूगल से भी गूगल से भी सर्च कर सकते हो, इसको खाली भी छोड़ सकते हो, और नहीं तो अच्छा होगा यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया के जिस भी ब्रांच से आप किए हो उसका आईएफएससी कोड डाल दो। क्लियर है? मेन यहाँ पर आपको डालना ट्रांजैक्शन, तो जो आप चालान कटा रहे होगे उसमें बैंक का जो क्लर्क होंगे वो कुछ नंबर यहाँ दे रहे होंगे, वही नंबर को यहाँ पर भर देना है। आपके चालान में नंबर दे रहे होंगे वही नंबर यहाँ डालना है, और जिस तारीख को चालान कटाओ उसका डेट डाल दो। उसके बाद यदि आप तेईस तारीख से पहले आप फॉर्म भर दे रहे हो तो यहाँ पर साढ़े तीन सौ पे टिक मार देना है, और यदि आप तेईस के बाद भर रहे हो तो साढ़े पाँच सौ रुपये आपको लगेगा, तो यहाँ साढ़े पाँच सौ पे आपको टिक कर देना है। उसके बाद अपना आप बाएं हाथ का अंगूठा का निशान इस बॉक्स में आपको लगा देनी है। बाएं हाथ का अंगूठा का निशान आ, कोई भी ब्लू या ब्लैक अस्के मतलब अथीप से इंक वाला जो होता है उसमें लगा के इसको कर देना है, थंब पैड जो होता है उससे। उसके बाद यहाँ पर आपको हिंदी में साइन कर देना है, यहाँ पर आपको इंग्लिश में साइन कर देना है। प्रिंसिपल है या प्रिंसिपल किसी को ऑथराइज देंगे वो यहाँ पर अटेस्टेड करेंगे सारा चीज़ जानकारी को देखते हुए। तो क्लियर है, आपको समझ में आ गया कि कैसे आपको रजिस्ट्रेशन वाला ये फॉर्म को ऑफलाइन वाला भरना है। ऑनलाइन के लिए भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, उसमें भी कुछ कुछ बच्चे लोग को सवाल आ रहा तो उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो उसी पे बना दे रहा हूँ। क्लियर है? Thank you.